वेल्कम टू एक्विटर अकैडमी दहरादून और आज हम छोटा थे कोड़ टॉपिक ले रहें जिसे कभी का वार आपके एक दो पुर्शन आयते हैं वो है आपका कुशान डानेश्टी तो यह जो कुशान डानेश्टी चेप्टर है बच्चों यह आपका किसके अंदर आए कि जो कुशान थे वो में तोर पे क्या कहे जाते थे कहां से आये थे तो जो कुशान डानेश्टी के लोग थे शिरू में यह आपके यूची ट्राइब थी ठीक है यूची यूची ट्राइब जोकि उस समय के टिबद सो कॉल्ड चाइना में पाई जाती थी और वहां से करते तो आपका एक जो ट्राइब को कि लौंग करते थे तौर आप करें। को बिलॉंग करते हैं अब बात करें कि यह जो कुशान डैनिस्टी का जो छेत्रफल था जो एरिया था कहा था कि इन्होंने अक्युपाइट कर रखा था तो आप यह मांगे चलेंगे कि इनका जो एरिया था गंगा यानि गैंजेटिक प्लेन था आपका पुरा मदेश्या तक इनका माना जाता था कि जो अप्रोश था रहा था लेकिन हमारे आप खासरों पर उत्तर भारत जो है कि कुछ तमेता के लिए इनके पास आ गया था अब इंसलेटिट कोशन क्या बनते हैं सबसे पहले कोशन यह बनता है कि इनके जो किंग्स के नेम है वह आपको थोड़े से व्मकड्चिक फिश तीसरा नाम आपको मुलेगा कनिश्क यही वो नाम है जो सबसे अढ़ मैं आपने पढ़ना भी है पस सब्enschli caniska से ही पाते है उसके बाद भूविश्क जो यह इस इसी कुशान डानेस्टी में जो सबसादा कोशन बनते हैं एक्जाम में वो आपके कनिश्का से बनते हैं जिसका टेन्योर जो है वो 78 AD से शुरू करते हुए 105 AD तक माना जाता है और इसी जे लेटेट सारे बहुत सारे कोशन जो उपते हैं वो आपके एक्जाम के लिए important माने अब कुछ overall की बात करें कि कनिश्का से क्या क्या ऐसे चीजें जो आपके एक्जाम में असरा आती हैं सबसे पहला है कि कनिश्क की वो गिंग थे जिन्होंने बहुती लार्ज कॉंटिटी में क्या इशू किये थे आपके जोल्ड पॉइंस इशू किये थे गुल्ड पॉइं कुछ आता है कि वह कौन सी डैनेश्टी के लोग थे जिन्होंने भारत में बहुत बड़ी कदाप में बहुत बड़ी संख्या में गोल्ड पॉइंट इशू किये थे तो आप टिकर के आईगा कुशान डैनेश्टी के लोगों में उसके बाद कहते हैं कि इनके जो गोल्ड क प्रक्राट में और बहुत बड़ी मात्रा में और और अपके कह सकतो कि सुपर क्वालिटी के गोल्ड कोईंस थे आपके जो कॉपर कोईंस है वह भी आपके इन्होंने इस्थू किये बहुत बड़ी थैसके बाद जो आपकी यूपी में जगे है मतुरा यह मत्रा कहते है कि इनमें कई मत्रा के जगें में बहुत सारे आपकी है कि या उसमेंद हैं, मत्रा में मन्हें कुशान कोई्ट मिले हैं मत्रा में हैं मत्रा में हमें कुशान से लिएट script मिली हैं ideas, मूर्तिया मिली है, structures मिले आपके एक centre रहा होगे तोateg能 है हैं, और इसलिए मत्रा जो थी वो भारत के अंदर आज के भारत के अंदर कुषानों की सेकर्ण कैपिटल हुआ कर द थी, मत्रा क्या थी आपकी तेकंड कैपिटल थी कुष्ण टीन कीच की डंला लाँ अपिशन आपको पॉइंट आच अग्जाम में कीच्ष्ण सेक इसक पुरुषपुर जिसको आज के कॉंटेक्स में पेशावर का ज़ता है पाकिस्ताम में अपने हम ने प्रिजाब करके अपने मत्वरा में लखें उन्होंने तो बिल्कुर डिस्ट्रॉइ कर दिये लगभल लगभल तो पुरुषपुर जो थी वो कुषान डानेस्ट्री की फर राजा धिराज अगर ऐसा कुछ पुष्चन आता है कि तो फूर्स पिंग इनकुषान डानेस्टी वह अप्टेट अफ महराजा धिराज तो आप टिकर के आना कुजल कट फिशस ठीक है पुजल यह जी यह भी का तिक तिक कुजल कट फिशस एड़क्ट इड़क्ट इन टै वह आपके इश्यू चीए इससे पहले एक में किसी ने इतने पॉइंस इश्यू नहीं किये थे उसके बाद इसके दूसरा आपना किंग था विम कट फिशस अगर हम उसकी कुछ बात करें विम कट फिशस ठीक है यह जो विम कट फिशस था इसका टैनि मुन भी एक लो बच् बात करें तो इसने सबसे पहला गोल्ड कॉइंस प्लस आपके जो कॉपर कॉइंस थे वो दोनों इसने इश्यू कि थी कि फिर सेकेंड अगर फैक्री बात करें कि सो कॉइंस पर जो आपकी क्या थी स्क्रिप्ट थी ठीक है वो किस लैंग्वेज में थी अगर ऐसा कुछ स्क्रिप्ट थी वो दो लैंज में बहुत जादा लिखी गए थी एक तो ग्रीक में और एक तो दूसरी आपकी खरोष रोष्टी ठीक है खरोष्टी लेंगे बहुत सारे आपके पूछी आप में और एक आखरी पॉइंट इसके लिए लोगो विम करफिशस के बारे में टिकर क्यान में विम करफिशस